वैशाली नगर विधायक रिकेश सेन की पहल पर पूर्ववर्ती कांग्रेस शासन काल में नवीनीकरण और नियमितीकरण करने के लिए वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र से जमा किए गए लगभग बासठ हजार आवासीय पट्टे जल्द ही पट्टा धारकों को लौटाए जाएंगे। विधायक रिकेश सेन ने लंबे समय से जमा पट्टा प्रकरणों पर durg कलेक्टर से चर्चा कर पट्टा धारकों को उनका मूल पट्टा लौटाने कहा है। बता दें कि वर्ष उन्नीस सौ चौरासी और 2003 में शासन द्वारा वैशाली नगर विधानसभा क्षेत्र में लगभग बासठ हजार पट्टे बांटे गए थे, जिनकी मियाद खत्म होने के बाद मूल पट्टा धारकों से पट्टा नवीनीकरण तथा नियमितीकरण के लिए पूर्ववर्ती कांग्रेस शासनकाल में जमा कराए गए थे। पट्टा के लिए निर्धारित जगह के अलावा पट्टा धारकों द्वारा आसपास कई जमीनों पर कब्जा कर उस पर भी निर्माण कर लिया गया था, जिससे पट्टा नवीनीकरण की पात्रता से अधिकांश लोग वंचित हो गए। नवीनीकरण के लिए लंबे समय से जमा प्रकरणों पर न तो कोई निर्णय हुआ और न ही नवीनीकरण, जिससे विकसित भारत संकल्प यात्रा की योजनाओं का लाभ अनेक हितग्राही नहीं ले पा रहे थे, क्योंकि उनके पट्टा की मूल प्रति कलेक्ट्रेट में जमा थी। विधायक रिकेश सेन ने पहल करते हुए सभी को पट्टा लौटाने कहा है।
वैशाली नगर विधानसभा वार्ड एक से लेकर सैंतीस तक तत्कालीन सरकार, कांग्रेस की सरकार ने योजना के नाम पे, नई योजना के नाम पे सभी लोगों का ओरिजिनल पट्टा जमा करवा लिया था और ये हजारों की संख्या में है, लाख भी पहुंच सकते हैं। ऐसे सभी पट्टा के पास, हितग्राहियों के पास ओरिजिनल पट्टा नहीं होने के कारण लोग केंद्र सरकार की योजनाओं से वंचित हो रहे हैं, जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना, मोर मकान मोर आवास योजना, दुर्घटना बीमा योजना, आयुष्मान कार्ड योजना। मैंने आज कलेक्टर साहब से बात किया इस विषय पे और मैंने कहा है कि तत्काल सभी के पट्टा, जो ओरिजिनल पट्टा जो रखा गया है, वो सभी को तत्काल वापस किया जाए, जिससे कलेक्टर साहब ने संबंधित अधिकारियों को निर्देशित कर दिया है कि दो तीन दिन के अंदर सबको उनका पट्टा वापस हो जाए। मैं सभी लोगों को चाहूँगा कि पट्टा आप वापस लें और वापस लेके केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभ उठाएं।
ग्रैंड ACN news के लिए शाहीन खान की report.